Hello everyone, good morning to all of you and welcome to Online Study Point. आज है 28 अगस्त और आज की इस वीडियो में हम 28 अगस्त से रिलेटेड Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। कल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का हम क्विक रिविजन कर लेते हैं। दुनिया का जो सबसे ऊंचा ऑब्जर्वेशन व्हील है, इसकी शुरुआत दुबई में की जानी है, अक्टूबर से ये शुरू भी हो जाएगा। भारत और कजाकिस्तान के बीच एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज होता है जिसे आप काजिन के नाम से जानते हैं। हाल ही में जो जल शक्ति मंत्रालय है इसके द्वारा सुजलाम अभियान जो कि 100 दिनों तक चलेगा, इसकी शुरुआत की गई है। राइट टू हेल्थ बिल लाने वाला देश का पहला राज्य राजस्थान होगा। मतलब कि ये ऐसा बिल है जिसके तहत राजस्थान गवर्नमेंट को यहाँ की जनता के हेल्थ के बारे में मतलब कि पूरी देखभाल करना इनका कर्तव्य होगा। किस संगठन ने गुजरात के एक ब्लॉक में प्राकृतिक गैस की खोज की है? इसकी खोज वेदांता के द्वारा की गई है, जो कि एक माइनिंग कंपनी है, हेडक्वार्टर लंदन में स्थित है। 100 बिलियन मार्केट कैप को क्रॉस करने वाली चौथी भारतीय फर्म ये कौन बनी है? ये है इन्फोसिस। इससे पहले तीन कौन कौन सी है? Reliance Industries Limited, Tata Consultancy Service, H D F C. चौथी बन गई है इन्फोसिस। और साउथ के जो सुपरस्टार है रजनीकांत, इन्हें दादा साहब फाल्के अवार्ड से इस साल सम्मानित किया जाना है। ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क index में जो भारत है ये अमेरिका को पीछे छोड़ते हुए दूसरे स्थान पर आ गया है। पहले स्थान पर चाइना, दूसरे स्थान पर अमेरिका, सॉरी दूसरे स्थान पर भारत और अब तीसरे स्थान पर है अमेरिका। इंडियन आइडल सीजन 12 के जो विनर थे पवनदीप राजन, इन्हें उत्तराखंड के संस्कृति और पर्यटन का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में किस हवाई अड्डे में हुए आतंकवादी हमले में 12 अमेरिकी नौसैनिकों समेत 100 लोगों की मृत्यु हुई है? तो ये पूरी घटना है अफगानिस्तान के काबुल एयरपोर्ट की, जिसका डर था काफ़ी समय से, वो घटना हो चुकी है। ये जो काबुल एयरपोर्ट है काफ़ी दिनों से चर्चे में भी था और अब ये आतंकवादी घटना का शिकार हुआ है। यहाँ बैक टू बैक दो विस्फोट देखने को मिले हैं। इसमें 12 अमेरिकी नौसैनिकों की मौत तो हुई ही है। मैं आप लोगों को बता दूं कि सैकड़ों की संख्या में यहाँ लोग घायल हुए हैं। और ये जो पूरी घटना हुई है अफगानिस्तान में, इसका पूरा जिम्मा ये लिया है आईसिस के ने। अब आईसिस के ये क्या है? तो देखिए, जो आईसिस है इसी का एक सहयोगी संगठन है, लेकिन इसे के नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि जो पूर्वी अफगानिस्तान है, पूर्वी अफगानिस्तान का जो खुरासन प्रांत वाला एरिया है, देखिए के फॉर खुरासन, इसी के नाम पर इस संगठन का नाम पड़ा है आईसिस खुरासन, जिसे आप आईसिस के कह रहे हैं। इसी ने पूरी घटना की जिम्मेदारी अपने ऊपर ले ली है।
अफगानिस्तान में जिस प्रकार से अशांति का माहौल है, आप जानते ही हैं, तालिबानियों का शासन यहाँ आ चुका है, जिसने कि इस देश के जो प्रेसिडेंट रहे थे अशरफ गनी, इन्हें देश छोड़कर भागने को मजबूर कर दिया है। हालांकि यहाँ के जो नागरिक हैं इनकी सहायता के लिए हाल ही में जो अमेरिका है इसके द्वारा अफगान प्रवासियों के लिए 100 मिलियन डॉलर के आपातकालीन कोष को मंजूरी ये अभी हाल ही में दी गई थी। और रशिया के द्वारा यहाँ शांति लाने के लिए ट्रॉइका प्लस मीटिंग ये भी बुलाई गई थी। साथ ही इस देश में शांति आ सके इसके लिए एक नया क्वाड ग्रुप बनने जा रहा है, जिसमें कि कौन-कौन से देश शामिल होंगे? अमेरिका, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और उज्बेकिस्तान। जबकि जो पहले से क्वाड बना हुआ है, हालांकि उसमें भारत हिस्सा है, जिसके बारे में आगे हम डिस्कस करेंगे। जो नया क्वाड बनने जा रहा है इसमें अमेरिका, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और उज्बेकिस्तान ये मिलकर के ये अपना नया ग्रुप बनाने जा रहे हैं। यहाँ बात की जा रही है चर्चे में रहे एयरपोर्ट की, तो हमाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि कहाँ स्थित है? कतर में। ये हाल ही के दिनों में क्यों चर्चे में आया था? स्काई ट्रैक्स के द्वारा इसे दुनिया का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट ये घोषित किया गया। जो दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये इंडियन करेंसी को एक्सेप्ट करने वाला विश्व का पहला एयरपोर्ट है। ये तो अब आप लोगों को रट चुका होगा। यदि हम बात करें फेमिसिनो इंटरनेशनल एयरपोर्ट की, जो कि इटली की राजधानी रोम में स्थित है, ये किस लिए चर्चे में आया था? तो last year Covid nineteen five star rating पाने वाला ये दुनिया का पहला एयरपोर्ट बना था। कल जो मैंने आप लोगों से दो इनामी सवाल पूछे थे, पहले का राइट आंसर वेनेजुएला था, जो कि साउथ अमेरिका की एक कंट्री है, और केसरिया स्तूप ये बाढ़ के कारण जलमग्न हो गया था, जिसके कारण चर्चे में आया था, बिहार में स्थित है। आप लोगों के लिए आज के दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत का पहला डॉग पार्क कहाँ स्थापित किया गया है और चर्चे में रहा अल अक्सा मस्जिद ये कहाँ स्थित है? दोनों का आंसर आप लोगों को बताना है। फिर अगला क्वेश्चन है, किस देश ने स्वदेश में विकसित निर्देशित मल्टी लॉन्च रॉकेट सिस्टम जिसका नाम फतह वन ये लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है पाकिस्तान के द्वारा। इनके तो नाम से ही स्पष्ट हो जाता है कि ये मिसाइल इन्हीं के देश की है। हालांकि वो अलग बात है कि इनके द्वारा छोड़ा गया रॉकेट इन्हीं के देश में वापस से गिर जाता है। फतह वन, हालांकि इसका ट्रायल इसने जनवरी में किया था, अभी इसका दोबारा से ट्रायल किया गया है। पाकिस्तान से ही रिलेटेड एक और मिसाइल है जिसका नाम है शाहीन थ्री, इसका भी हाल ही में पाकिस्तान के द्वारा सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। यहाँ हम बात कर रहे हैं फतह वन की, जो कि पाकिस्तान में निर्मित है। इसकी रेंज की यदि हम बात करें तो 140 किलोमीटर तक की इसकी रेंज है और इसी का सफल परीक्षण पाकिस्तान ने किया है। पाकिस्तान की यदि हम बात करें तो इसकी राजधानी है इस्लामाबाद। यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं क्रिकेटर इमरान खान, प्रेसिडेंट है आरिफ अलवी।
भारत और पाकिस्तान को विभाजित करने वाली जो रेखा है, जिसे आप रेड क्लिफ रेखा के नाम से जानते हैं। पाकिस्तान का एक शहर है जो कि हाल ही के दिनों में चर्चे में रहा था, कुछ यहाँ स्थित है, जैकोबाबाद। क्यों चर्चे में आया था? तो हाल ही में दुनिया में सबसे ज़्यादा टेम्परेचर ये इसी पाकिस्तान के जैकोबाबाद में दर्ज किया गया। एफ ए टी एफ यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के द्वारा पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में मालाबार एक्सरसाइज का आयोजन किया गया, इनमें से कौन सा देश शामिल नहीं है? तो मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो मालाबार एक्सरसाइज होती है कुल चार कंट्रीज़ के बीच होती है, जिसमें कि ये चार कंट्री है कौन कौन सी, तो आप याद रख सकते हैं, इसमें केवल क्वाड कंट्रीज ही पार्टिसिपेट करती हैं। क्वाड जो कि पहले से ही बना हुआ है, आप लोगों को मालूम ही है। बस आप ये बताइए कि क्वाड का सदस्य कौन नहीं है। अमेरिका इसका सदस्य है, जापान इसका सदस्य है, ऑस्ट्रेलिया सदस्य है, कौन नहीं है? रशिया। रशिया के स्थान पर कौन होना चाहिए? भारत। मतलब कि ये जो मालाबार एक्सरसाइज है ये अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच आयोजित किया जाता है, इन चार कंट्रीज़ के बीच, जो कि अब शुरू होने ही वाला है। और ये जो अभ्यास है इसमें कि चारों ही देशों की नेवी आप कह सकते हैं ये पार्टिसिपेट करती है। अभी ये जो अभ्यास होने वाला है इसमें भारत को रिप्रेजेंट करेगा भारत की तरफ से I N S Shivalik, I N S Kadmatt और लड़ाकू विमान पी एटी वन। अब यहाँ बात की जा रही है एक्सरसाइज की, तो भारत और अमेरिका के बीच में जो एक्सरसाइज होती है, एक तो है वज्र प्रहार, दूसरा है कोप इंडिया और तीसरा है युद्ध अभ्यास। जापान और भारत के बीच में शिन्यू मैत्री और धर्म गार्डियन, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ऑसिनडेक्स और भारत और रशिया के बीच में इंदिरा और एविया इंदिरा एक्सरसाइज का आयोजन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रति वर्ग मील में सबसे ज़्यादा सीसीटीवी कैमरे लगाने के मामले में कौन सा शहर पूरी दुनिया में टॉप पर बना हुआ है? तो भारत का जो शहर है, भारत की राजधानी दिल्ली, ये सीसीटीवी कैमरे लगाने के मामले में भारत ही नहीं पूरी दुनिया में टॉप पर रही है। प्रति वर्ग मील की यदि हम बात करें तो लगभग 1826 सीसीटीवी कैमरे यहाँ लगाए गए हैं, जो कि यदि हम कंपेयर करें अदर सिटीज़ से, चेन्नई और मुंबई, इससे 11 गुना अधिक है। और डेढ़ सौ शहरों की, पूरी दुनिया के डेढ़ सौ शहरों की जो लिस्ट जारी की गई है, इन डेढ़ सौ शहरों में दिल्ली ये रहा है टॉप पर, जिसने कि अब तक two point seven five lakh CCTV ये ऑलरेडी लगा चुका है। और कुछ महीने में और ज़्यादा आप कह सकते हैं एक lakh one point four lakh CCTV कैमरे और लगाए जाने का टारगेट रखा गया है। अच्छा, यहाँ जो टर्म लिखा हुआ है सीसीटीवी, इसकी फुल फॉर्म आप लोगों को शायद मालूम हो, क्लोज्ड सर्किट टेलीविज़न, ये है इसकी फुल फॉर्म। और सीसीटीवी कैमरे के मामले में, यानी कि लगाने के मामले में, सुरक्षा के मामले में दिल्ली ये रहा है टॉप पर।
दिल्ली से रिलेटेड बेसिक फैक्ट ये तो आप जानते ही हैं। कुछ अन्य शहरों की यदि हम बात करें जो कि पूरी दुनिया में टॉप पर रही हैं, दिल्ली के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। होतन की यदि हम बात करें तो ये चाइना का एक शहर है। हाल ही में दुनिया के सबसे ज़्यादा प्रदूषित देशों की जो लिस्ट जारी की गई थी तो देशों में टॉप पर तो बांग्लादेश था, शहरों में टॉप पर था चाइना का होतन, दूसरे स्थान पर उत्तर प्रदेश का गाजियाबाद ये रहा था। कोपेनहेगन के बारे में अभी हमने डिस्कस किया था। सेफ सिटी index यानी कि दुनिया का सबसे सुरक्षित शहर 2021 की जो लिस्ट रही, इसमें डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन ये रही थी टॉप पर। ऑकलैंड की यदि हम बात करें तो ये न्यूजीलैंड में स्थित है। ये किस मामले में टॉप पर रही थी? तो मोस्ट लिवेबल सिटी यानी कि दुनिया का सबसे ज़्यादा रहने योग्य शहर ये ऑकलैंड ही रहा था। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति कर्नाटक के बाद लागू करने वाला देश का दूसरा राज्य कौन बना है? तो देखिए, ऑफिशियली तो कर्नाटक ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू कर दिया था, लेकिन अब कर्नाटक के बाद देखा जाए तो जो मध्य प्रदेश है ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति को लागू करने वाला देश का दूसरा राज्य बन गया है। अभी तक 1986 की राष्ट्रीय शिक्षा नीति चल रही थी, हालांकि इसमें उन्नीस सौ बयानवे में संशोधन किया गया था, लेकिन अभी लास्ट ईयर ही 2020 में के कस्तूरी रंगन समिति की सिफारिश पर अब नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति ये लागू कर दी गई, जिसे लागू करने वाला पहला राज्य कर्नाटक और अब दूसरा बना है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की यदि हम बात करें तो राजधानी है भोपाल, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल अभी हाल ही में बनाए गए हैं मंगू भाई छगन भाई पटेल। लोकसभा सीटों की यदि हम बात करें तो ये है उनतीस, जबकि राज्यसभा सीटों की संख्या ये है टोटल ग्यारह। आसपास की लोकेशन आप देख सकते हैं। देखिए जो मध्य प्रदेश है ये भारत का हृदय प्रदेश है, बीचों बीच स्थित है। पांच राज्यों से ये अपनी सीमा साझा करता है, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश। आप जो देख रहे हैं ये है होशंगाबाद, जिसका नाम बदल करके हाल ही में नर्मदापुरम किया गया है। भोपाल से 40 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है भीमबेटका, जिसे यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में 2003 में शामिल किया गया था। इसी भीमबेटका में आप कह सकते हैं कि दुनिया का सबसे पुराना जानवर का जीवाश्म पाया गया था, जिसे डिंकिनसोनिया नाम दिया गया था। हाल ही में यहाँ के तीन नेशनल पार्क में नाइट सफारी की सुविधा शुरू की गई थी, पेंच, कान्हा और बांधवगढ़ में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा शिशुओं के लिए न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन टीकाकरण अभियान इसकी शुरुआत की गई है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में की गई है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। देखिए ये जो कॉन्जुगेट वैक्सीन ये टर्म लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि दो तरह की वैक्सीनों का इसमें मिक्सचर किया जाता है। शिशुओं के लिए ये वैक्सीन है न्यूमोमल सॉरी न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन। मैं आप लोगों को बता दूं कि लास्ट ईयर ही भारत की पहली स्वदेशी न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन ये लॉन्च की गई थी निमोनिया के लिए। उस समय जो हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री थे डॉक्टर हर्षवर्धन, इन्होंने ये लॉन्च की थी, जिसे न्यूमोसिल नाम दिया गया था। फिलहाल अभी हम बात कर रहे हैं कि ये जो नई वैक्सीन है न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट, इसके बारे में यदि हम बात करें तो ये जो वैक्सीन है ये बच्चों और वयस्कों दोनों को ही न्यूमोकोकल रोग से बचा सकता है। अब ये रोग है क्या? तो देखिए, न्यूमोकोकल ये एक तरह का बैक्टीरिया है जिसके कारण जो संक्रमण होता है उस संक्रमण को ही न्यूमोकोकल रोग के नाम से जाना जाता है। और ये बैक्टीरिया कई तरह की बीमारी का कारण बन सकते हैं, जिसमें कि निमोनिया ये भी शामिल है, जो कि फेफड़ों का संक्रमण है। तो इसी से सुरक्षा के लिए आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने कॉन्जुगेट वैक्सीन, मैंने बता ही दिया है, कॉन्जुगेट वैक्सीन यानी कि दो अलग-अलग घटकों को का प्रयोग करके ये बनाया जाता है। इसके टीकाकरण अभियान को मंजूरी दी है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने। आंध्र प्रदेश की यदि हम बात करें तो ये आप कह सकते हैं कि समुद्र से सीमा साझा करता है, तेलंगाना ये नहीं करता है। आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियां हैं, कौन-कौन सी? विशाखापट्टनम, अमरावती और कुरनूल। विशाखापट्टनम ये है इसकी कार्यकारी राजधानी, अमरावती है विधायी राजधानी और कुरनूल ये है न्यायिक राजधानी। और तीन राजधानियों वाला ये भारत का पहला राज्य भी है। मुख्यमंत्री ये है जगन मोहन रेड्डी, जिन्हें अभी हाल ही में Skoch chief minister of the year award से सम्मानित किया गया था। राज्यपाल है विश्वभूषण हरिचंदन। और पशु एम्बुलेंस नेटवर्क स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य ये आंध्र प्रदेश ही है। इसके अलावा तीन ओडीएफ शहर वाला देश का पहला राज्य ये भी आंध्र प्रदेश ही है। इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क की यदि हम बात करें तो Shri Venkateswara, Papikonda, Kaundinya wildlife sanctuary, Nagarjuna Sagar wildlife sanctuary, ये सभी स्थित है आंध्र प्रदेश में ही। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने कोविड नाइन्टीन में पति को खोने वाली महिलाओं की मदद के लिए मिशन वात्सल्य नाम के एक विशेष मिशन को लॉन्च किया है? तो ये भी हाल ही में महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया। ऐसी ही योजना थी असम गवर्नमेंट की, जो कि असम गवर्नमेंट ने कुछ समय पहले ही लॉन्च किया था, विधवा पेंशन योजना, कुछ इस तरह की ये योजना थी जिसके तहत असम की ऐसी महिलाएं जिन्होंने इस कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान अपने पतियों को खो दिया है, इन्हें वित्तीय सहायता प्रोवाइड करा रही थी असम गवर्नमेंट। ऐसे में ही आप कह सकते हैं एक तरह की पहल है महिलाओं के, ऐसी महिलाएं जो कि विधवा हो चुकी है, इनके हित के लिए, जो कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की गई है। ये जो मिशन है ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा इसे संचालित किया जा रहा है और विशेषकर ग्रामीण क्षेत्रों में और जो गरीब पृष्ठभूमि की महिलाएं हैं जो कि वंचित रह गई हैं अपने पति के दुनिया छोड़ जाने के बाद, जिनका कोई आसरा नहीं है, इन्हें ये फ़ायदा पहुंचाएगा। फ़ायदा पहुंचाएगा कहने का मतलब है कि इन्हें ये सहायता देने का काम करेगा, इनकी आगे के जीवन के लिए एक तरह की आजीविका इनकी सुनिश्चित हो सकेगी। यदि हम बात करें महाराष्ट्र की तो इसकी राजधानी है मुंबई।
मुंबई जहां भारत का पहला तैरता हुआ फ्लोटिंग बास्केटबॉल कोर्ट स्थापित किया गया और यहाँ के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे आप लोगों को मालूम ही है। मुंबई में अच्छा किसका हेडक्वार्टर स्थित है? तो national stock exchange, Bombay stock exchange, mostly बैंकों के हेडक्वार्टर और सेबी यानी कि security and exchange board of India, इसका भी हेडक्वार्टर मुंबई में ही स्थित है। मुंबई के पालघर का जो चीकू है काफ़ी ज़्यादा चर्चे में रहा था, जिसका पहली बार एक्सपोर्ट लंदन को किया गया और इसे जीआई टैग भी मिल चुका है। जो महाराष्ट्र है ये किस मामले में टॉप पर था? जस्टिस इंडिया रिपोर्ट यानी कि न्याय देने के मामले में महाराष्ट्र टॉप पर था। इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क की यदि हम बात करें तो Tadoba, Sanjay Gandhi national park, Chandoli national park, ये सभी महाराष्ट्र में ही स्थित हैं। और भारत का पहला अंडर वाटर टनल ये मुंबई में ही बनने जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, चकमा संगठन ने किस राज्य के चकमा और हाजोंग समुदाय के साठ हजार लोगों के जो प्रस्तावित निर्वासन था इनका विरोध किया है? तो ये विरोध अभी हाल ही में अरुणाचल प्रदेश के चकमा और होजंग समुदाय का किया गया है। ये है कौन? तो ये आप कह सकते हैं एक तरह के जाति लोग हैं जो कि चटगांव पहाड़ी क्षेत्रों में रहते हैं। मोस्टली जो लोग हैं, मतलब कि ये जो एरिया है इनका, ये अधिकांश क्षेत्र बांग्लादेश में स्थित है। और ये जो चकमा है ये बौद्ध है, जबकि जो होजोंग है ये हिंदू हैं। बौद्ध और हिंदू ये दोनों ही है, चकमा और हाजोंग। ये लोग पूर्वोत्तर भारत, पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश और म्यांमार की सीमा में निवास करते हैं। ये जो आप पूर्वोत्तर भारत वाला एरिया देख रहे हैं, इस एरिया में इनका निवास माना जाता है। यदि हम बात करें अरुणाचल प्रदेश की, जो कि भारत का सबसे पूर्वी राज्य है, इसकी राजधानी है ईटानगर, मुख्यमंत्री है पेमा खांडू, राज्यपाल है बी डी मिश्रा। इसके अलावा हाल ही में यहाँ अल्पाइन पौधों की नई प्रजाति की खोज की गई थी। अरुणाचल प्रदेश के ही बुमला में जोगिंदर वॉर मेमोरियल का उद्घाटन किया गया था। हाल ही में वैनेडियम मिलने के कारण ये चर्चे में आया था। अगला क्वेश्चन है, किस संगठन ने आनंद नामक एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? तो ये भी हाल ही में एल आई सी यानी कि लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन के द्वारा लॉन्च किया गया है। अपने ग्राहकों को कनेक्ट करने के लिए इसने इस मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है आनंदा, जिसकी फुल फॉर्म बनती है Atmanirbhar agents new business digital digital application. हालांकि इसकी घोषणा तो पहले ही की जा चुकी थी। ये एक तरह का डिजिटल एप्लीकेशन या एक तरह का मध्यस्थता करने वाला एप्लीकेशन है जिसे आप कह सकते हैं, जो कि पेपरलेस मॉड्यूल द्वारा यानी कि बिना पेपर के ही ये बीमा पॉलिसी प्राप्त करने में ग्राहकों की मदद कर सकेगा। एल आई सी की यदि हम बात करें तो इसकी स्थापना 1956 में हुई। हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है और इसके अध्यक्ष है एम आर कुमार। अगला क्वेश्चन है कि सर्च इंजन ने भारत में अपनी समाचार वेबसाइटों को बंद किया है, तो ये बंद किया गया है याहू के द्वारा। तो ये तो आप ज़रूर याद रखेंगे कि ये जो याहू है, एग्जाम में पूछा जाए कि ये क्या है, तो ये सर्च इंजन है, क्योंकि ये जो फोर्थ ऑप्शन में मैंने लिखा डक डक गो, ये दो से तीन बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि ये क्या है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ये सर्च इंजन है। हालांकि जो चारों ऑप्शन है गूगल, याहू, बायडू और डक डक गो, ये सभी ही सर्च इंजन का एग्जाम्पल है। तो इसमें से जो याहू है इसने भारत में अपनी जो न्यूज़ वेबसाइट थी इसे बंद करने का फैसला कर लिया है। इसमें Yahoo news, Yahoo cricket, finance, entertainment, makers India, ये सभी शामिल हैं। मतलब कि जो भी लोग भारत में याहू का इस्तेमाल करते हैं, इसकी मेल और ये जो सर्विस है ये सभी तो प्रभावित नहीं होंगी, केवल इसने अपनी न्यूज़ वेबसाइट को भारत में बंद कर दिया है। किसके कारण? जो एफडीआई थे इसके कड़े नियमों के कारण। एफडीआई यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के चलते इसने ऐसा फैसला किया है। अब हम कुछ रैंडम रिवीजन कर लेते हैं। भारत में पहली बार मेट्रो ट्रेन सेवा, ध्यान दीजिए मेट्रो की बात की जा रही है जो कि कोलकाता में चलाई गई। कोलकाता जो कि पश्चिम बंगाल की राजधानी है, जबकि भारत में पहली बार रेल का आरंभ ये अठारह सौ तिरपन में मुंबई से थाने के बीच ये पहली ट्रेन शुरू की गई थी। प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री ये थे राकेश शर्मा। पहली भारतीय मूल की महिला अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला थी। भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी थी। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री भगवंत दयाल शर्मा थे। अभी हाल ही में एमपीपीएससी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा भी गया था कि निम्नलिखित में से कौन से मुख्यमंत्री थे जो कि हरियाणा के भी मुख्यमंत्री रह चुके हैं, कुछ इस तरह का क्वेश्चन था। या निम्नलिखित में से ऐसे कौन से राज्यपाल थे जो कि हरियाणा के मुख्यमंत्री रह चुके थे, ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछा गया था। यूनाइटेड नेशन की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी और इसलिए 24 अक्टूबर को हम यूनाइटेड नेशन डे के रूप में मनाते हैं। इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में स्थित है। इसके पहले महासचिव त्रिगवेली थे। इसके मेंबर कंट्री है 193 और इसका जो 193rd मेंबर कंट्री है ये है साउथ सूडान यानी कि दक्षिणी सूडान। इसके कितने सदस्य देश होते हैं तो इसमें से 15 सदस्य देश होते हैं, जिसमें कि 5 होते हैं स्थायी और 10 होते हैं अस्थायी। और सुरक्षा परिषद की हम बात कर रहे हैं तो 5 इसमें स्थायी मेंबर और पंद्रह सॉरी टोटल 15 मेंबर होते हैं, 5 स्थायी और 10 अस्थायी होते हैं। तो भारत इसका अस्थायी मेंबर है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय जो है ये हेग नीदरलैंड में स्थित है। विटामिन के की कमी के कारण जो खून का थक्का है ये नहीं जम पाता है। तो कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर कल्याण सिंह था, जिनका हाल ही के दिनों में निधन हुआ है। आप लोगों के लिए आज का सवाल है, बीएसएफ के महानिदेशक कौन बने हैं? तो जो मैंने इनामी सवाल पूछे हैं उसके दो क्वेश्चन और एक ये, इन तीनों का ही आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.